तो गाइज़ आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही रॉकिंग, क्योंकि आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ how to use pyro gun. तो वीडियो में बने रहें ताकि आपको ए टू जेड जानकारी मैं दे सकूँ कि आपको इस गन को कैसे यूज़ करना है और इस गन में आप क्या-क्या यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है पायरो गन का पैकिंग, जो कि गोयल कंपनी और भी बहुत सारी कंपनियों में अवेलेबल है हमारे पास। तो इसको कहते हैं स्पार्कुलर गन। तो इस तरीके से आपको इसका बॉक्स देखने को मिलेगा। अब इसको करते हैं हम अनबॉक्स, ताकि आप देख सकें कि इसके अंदर से जो गन है वो किस तरीके से आपको देखने को मिलेगी। तो इसके अंदर पन्नी में रैपिंग करी हुई ये गन आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं, ये प्लास्टिक बॉडी की पूरी गन है और इसका जो पायरो सिस्टम है, ये ऑन ऑफ की बटन, ये इसमें पायरो फिल करने का और ये मेटल बॉडी का इसका नोज़ल, और ये है जहाँ पे आपको पायरो के स्विचेस लगाने होते हैं, और ये है ट्रिगर अनलॉक बटन। ये सब चीज़ की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा कि आपको इन सारी चीज़ों को किस तरीके से यूज़ करना है। और ये है हमारा एफ एफ पायरो, जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का पायरो है। हमारे पास सभी वैरायटी के पायरोज़ भी अवेलेबल हैं, इंडियन, इम्पोर्टेड, और सभी की क्वालिटी बहुत ही शानदार है। इस तरीके से आपको एफ एफ पायरो देखने को मिल जाएगा। इसमें प्रिंट रहता है तीन मीटर पैंतीस सेकेंड, ऑरेंज फ्यूज़। जैसे कि आप इसको यूज़ करना चाहेंगे तो इसके लिए सबसे पहले आपको ये ऑरेंज फ्यूज़ को खोलना होगा और इनको दो भागों में अलग डिवाइड करके गन में कनेक्ट करना होगा, जो कि मैं आपको करके दिखाऊंगा। आप चाहते हैं पायरो परचेस करना या गन परचेस करना तो दिए हुए नंबर पे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं, या डायरेक्ट वेबसाइट में भी जाकर आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। तो पायरो फिल करने के लिए आपको ये जो बटन है इसको लूज़ करना होगा ताकि पायरो जब टाइट करें तो ईज़िली टाइट हो सके। तो इस तरीके से आपको नोज़ल के अंदर पायरो को फिट करना होगा और नट को करना होगा पूरा लूज़ ताकि पायरो अंदर अच्छे से बैठ जाए। देन उसके बाद आप इस नट को टाइट करें तो जितना भी आप पायरो को रोटेट करेंगे, गन को रोटेट करेंगे, तो पायरो किसी भी कारण से उससे हिलेगा नहीं। तो इस तरीके से जब पूरा पायरो अंदर घुस जाए तब आप इस बटन नट को टाइट अच्छी तरीके से कर दें। फिर हम इसका आगे का प्रोसेस बताएंगे कि आपको किस तरीके से फिर इसको यूज़ करना है। सबसे पहले यहाँ पे लगाने होंगे सेल। सेल ध्यान रखें गाइज, हमेशा ओरिजिनल ही होने चाहिए, कॉपी सस्ते ये सब के चक्कर में मत आए। ओरिजिनल सेल यूज़ करें ताकि पावर अच्छे से मिल सके आपके पायरो को फोड़ने के लिए गाइज। तो आप पहले लगा दें इसमें सेल। जैसे ही आप इस पे सेल लगाते हैं आपकी गन होती है रेडी। अब इसको यूज़ करने के लिए पहले आपको चेक करना होता है। इसमें एलईडी भी लगी होती हैं, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा कि एलईडी से चेक करे जाते हैं सेल को। तो वायरिंग जब आप करेंगे तो इस तरीके से आपको वायरिंग करना होगा गाइस। देख सकते हैं आप, ब्लैक और रेड कलर के इसमें स्विचेस लगे होते हैं जिसमें आपको कनेक्ट करना होता है पायरो का। कोई भी तार किसी में भी कर सकते हैं। और ये है ऑन ऑफ की बटन, ऑन ऑफ कर देंगे तो आपको यहाँ से पायरो शॉर्ट करने में इजी होगा। तो जैसे कि आपको चार्ज पता करना है कि पायरो फोड़ने से पहले ये सबसे पहले कर लें कि सेल आपके डिस्चार्ज तो नहीं है। तो वायरिंग करने के पहले आप इसको एक बार ट्रिगर को पुश करके देख लें। अगर आपका जो बल्ब लगा हुआ है वो इंडिकेट करता है तो आपका सेल डिस्चार्ज नहीं है। देन उसके बाद आप इस पायरो की फिटिंग करें, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब हमने चेक कर लिया था कि हमारा पायरो शॉर्ट हो जाएगा क्योंकि सेल ट्रिगर दबाने पर रेड ब्लिंक कर रहा था। तो अब चलते हैं हम इसको शॉर्ट करने के लिए, और वीडियो में बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो कैसा लगा है ये भी बताएं, और साथ ही साथ पायरो से रिलेटेड, इवेंट से रिलेटेड कुछ भी प्रोडक्ट आपको परचेस करना हो तो मेरे दिए हुए नंबर पे या वेबसाइट से जाकर भी आप ऑर्डर बुक कर सकते हैं। आप बैकग्राउंड में भी देख सकते हैं कि अपने पास palki, मटके, CO2 जेट मशीन सब कुछ अवेलेबल है। तो अब करते हैं पायरो को short. Thank you so much for watching our video. Please channel को सब्सक्राइब करें। जैसे ही आप ट्रिगर को दबाते हैं आपको इस तरीके से पायरो शॉर्ट होते हुए देखने को मिल जाएगा। अब आप चाहें तो इसको कितना भी रोटेट करें, ये पायरो गन से गिरेगा नहीं। तो देख सकते हैं आप इस गन की खासियत को, आप कुछ भी करें बहुत ही अच्छा इसका इम्पैक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो देर किस बात की है, जल्दी से जल्दी अपना ऑर्डर प्लेस करें। Thank you so much.